हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ Printed Kurti के गले और घेरे यानी दामन का एक सुंदर सा डिज़ाइन शेयर करूंगी। इसे बनाने के लिए मैंने प्लास्टिक मिरर वाली ये लेस ली है। वैसे तो मुझे सिंगल लाइन वाली मिरर लेस चाहिए थी, लेकिन मुझे इस तरह की डबल लेस मिल रही थी, तो इसे को मैंने बीच में से काट के अलग कर लिया। फिर मैंने इस Printed Kurti के साइड वाला बॉर्डर काट के अलग कर लिया। फिर इस बॉर्डर के ऊपर मैंने मिरर वाली लेस को इस तरीके से उल्टा करके रखा और इस तरीके से अटैच किया कि बॉर्डर का प्रिंट बिल्कुल भी दबने ना पाए। ये देखिए, अब इस पट्टी को हमें इस तरह से सीधा कर देना है और बॉर्डर के कपड़े के ऊपर एक टॉप स्टिच लगाना है ताकि पट्टी बिल्कुल फ्लैट बनकर तैयार हो। इस तरह। अब सलवार के कपड़े में से मैंने एक पट्टी काटी है तकरीबन तीन इंच चौड़ी और इस तरह से हमें इस पट्टी के ऊपर बॉर्डर को रखना है। यहाँ पर पट्टी की राइट साइड के ऊपर बॉर्डर की रॉन्ग साइड फेस कर रही है। ये देखिए, अब हमें इस तरीके से प्रिंटेड सलवार के कपड़े वाली पट्टी को मिरर लेस के ऊपर फोल्ड करके अटैच करना है ताकि मिरर वाली लेस की एजेस भी दब जाएं इस कपड़े के नीचे और सिर्फ मिरर्स वाला हिस्सा ही नज़र आए। अब इसके नीचे मैंने एक वाइट कलर की लेस भी अटैच की है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। वैसे जहाँ पर मैंने मिरर वाली लेस लगाई है वहाँ पर आप डबल एजिंग वाली कोई जालीदार लेस भी लगा सकते हैं इस तरह। अब इस तैयार बॉर्डर को हमें अपने कमीज़ के घेरे पर लगाना है और इसका इस्तेमाल आप अपने कमीज़ की लंबाई बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं। तो इस तरह मैंने घेरे पर इस बॉर्डर को अटैच कर दिया और सीधा करके एक टॉप स्टिच हमें यहाँ पर लगा लेना है इस तरह। अब थोड़ा सा और मुझे इसमें टेक्सचर ऐड करना है, जिसके लिए मैंने ये एक फ्लावर वाली लेस ली है ग्रीन कलर में, जो कि मेरे पास पहले से ही पड़ी हुई थी। आप चाहें तो रेडीमेड पैचेस भी ले सकते हैं। इसमें से छोटे-छोटे फ्लावर्स मैंने काट के अलग कर दिए हैं, क्योंकि मेरे पास थोड़ी सी लेस थी, पूरी लेस नहीं थी, इसलिए मैंने इसको सीधा-सीधा नहीं लगाया। थोड़ी-थोड़ी दूरी पर मैंने इस तरह फ्लावर स्टिच कर दिए, जिससे कि डिज़ाइन भी अच्छा बन गया और थोड़ी सी लेस का इस्तेमाल भी अच्छे से हो गया। ये देखिए, इस तरह से सभी फ्लावर्स को मैंने थोड़ी-थोड़ी दूरी पर अटैच कर दिया। अब हम इसके एक्स्ट्रा धागे काट देंगे। वैसे ये फ्लावर्स पेस्टिंग वाली लेस में से काटे हैं मैंने। प्रेस करने पर ये कपड़े पर आसानी से चिपक भी जाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के बाद मैं इसको प्रेस भी कर दूंगी ताकि ये फ्लावर्स अच्छे से चिपक जाएं। अब घेरे का डिज़ाइन तो बन गया है, अब हम गले का डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए मैंने सलवार के कपड़े में से चार इंच चौड़ी पट्टी काटी है मिरर वाली लेस को मैंने इस पट्टी के दोनों तरफ अटैच कर दिया है। प्रिंटेड कपड़े की राइट साइड और लेस की राइट साइड एक दूसरे को फेस कर रही है और मैंने इस लेस की किनारी को अच्छे से दबा के अटैच किया है। अब दूसरी तरफ भी हम इसी तरह से मिरर वाली लेस अटैच कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, मिरर वाली लेस की जगह आप कोई डबल एजिंग वाली या कोई सिंपल लेस भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, अब हमें इसको सीधा करना है और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाना है। इसी तरह से दूसरी तरफ भी टॉप स्टिच हमें लगाना है। अब हमें इसके दोनों तरफ बॉर्डर अटैच करना है। Printed Border जो Kurti में से काट के हमने निकाला था, यहाँ पे भी इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बॉर्डर का प्रिंट बिल्कुल भी सिलाई में ना दबने पाए। तो इस तरह दोनों तरफ बॉर्डर मैंने अच्छे से अटैच कर दिया। अब बॉर्डर के साइड से भी हम एक्स्ट्रा कपड़े को रॉन्ग साइड की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर इसकी चौड़ाई साढ़े छः इंच तैयार हो रही है, जो कि थोड़ी सी ज़्यादा है। इसकी चौड़ाई कम करने के लिए बीच में से मैंने इसे फोल्ड किया और थोड़ा सा जो कपड़ा है इस तरह से दबाकर सिलाई लगा दी। इससे बॉर्डर की चौड़ाई थोड़ी कम हो गई। ये देखिए, अब हमें नीचे से इसको फोल्ड करना है इस तरह। तो बॉर्डर की चौड़ाई तकरीबन साढ़े पाँच इंच बनकर तैयार हुई है और लंबाई तेरह इंच। अब इसके बीच में भी हमें फ्लावर वाले पैचेस लगा देने हैं, जैसे हमने घेरे में लगाए थे, इस तरह। अब जो लेस मैंने कमीज़ के घेरे पर लगाई थी वही लेस मैं इसके साइड्स पर भी लगाऊंगी। तो वाइट कलर की कॉटन की ये लेस मैंने इसके साइड्स पर अटैच कर दी है इस तरह।
लेस को अटैच करते हुए इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि हमें लेस को बिल्कुल भी नहीं खींचना और ना ही कपड़े को, नहीं तो इसमें बल पड़ जाएंगे। और इसे रेडी करने के बाद मैंने अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। अब हम इसको Kurti के फ्रंट पर अटैच करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले गले की लंबाई का निशान हमें लगाना होगा। गला यहाँ पर मैंने पहले से ही काट के रखा हुआ है। इस निशान से तकरीबन एक डेढ़ इंच ऊपर की तरफ हमें इस पैनल को रखना है और सिलाई लगानी है। बिल्कुल सेंटर में हमें इस पैनल को रखना है और इस तरह से सिल देना है। ये देखिए, बिल्कुल सफाई से हमें यहाँ पर इसको सिलना है। और अब हमें इसके ऊपर गला बना देना है। इस तरह जैसे नॉर्मल गला बनाया जाता है बिल्कुल उसी तरह से हमें इस गले को यहाँ पर बना देना है। तो ये देखिए, कमीज़ के घेरे और गले का design बनकर तैयार हो गया और आप देख सकते हैं कि बनने के बाद ये कितना सुंदर दिख रहा है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ आप बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको किस तरह के वीडियोस देखना ज़्यादा अच्छा लगता है ताकि मैं उसी तरह के वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँ। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.